हेलो इस्टुनेंट्स, वेलकम डू सुपर ग्रैट्स, मैंने में दभिशेक पंडे और आज मैं आप सभी के लिए एक अलग सा सेशन यहां पर लेकर आया हूँ, क्योंकि आपके एक्जामिनेशन खतम हो चुके हैं, और रिजल्ट्स का टाइम पीरेड यहां पर शुरू हो र लेकर आया हैं, तो मैं शुरूती आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, सुपर ग्रैट्स पर, सबसे पहले, बिग कॉंग्रेट्ट्वलेशन अन्यूर सक्सेस तु यू और यूर फैमिली, हाव यू अर्यू फैमिली, हाव यू थाम पर्षेट्ट्स, अन्यू पर करें थे, बट 97.25, I didn't expect it, but yeah, I got it. अभी-कभी ऐसा होता है कि हमें कुछ चीजें ऐसी मिल जाती है, जो हमें बिलकुल unexpected थी, लेकिन वो हो गया, लेकिन जब आप उस चीज को realize करते होगी, नहीं, इसके पीछे कुछ ना कुछ तो factor रहा होगा है, ऐसे तो teacher खुज होगे, आपको number नहीं देदेंगे, तो आपक dedication, hard work, I focus majorly on reading and understanding, जो मैं बिलकुल भी नहीं कर रहा है कर रहा है, अंडर्सेंड लेकिन जो concept होता है, and हमाय जो teachers है, तो उन्ने जो explanation देता है, वो ही बहुत होता है, अमारे लिये, and उसको read करना, regular basis, revisions, that's all. Okay, so मैंने अपने viewers को already बता दिया है, you have scored 97.25, तो मैं यह जानना चाहता हूँ कि आपकी जो four subjects हैं, जिसमें आपने सबसे ज़्यादा score किया है, उसमें हर एक subject में आपके कितने score रहे हैं, और हर एक subject में आपकी, अगर मैं one point strategy यहां पर पूछूँ है, कि जैसे political science है, sociology है, तो इसमें एक चीज जो आगे आने वाले सभी students के लिए बहुत useful हो सकती है, वो क्या होगी? In political science, I score 98 mark, and in sociology, मैं पूलिस पोरा है, 100 mark, and इसमें मैंने, like, you can, मैंने इसमें आपकुछ नहीं करा रहा, मैं हार्डवर की करा है, मैंने, like, I lived in boarding, so, वहां पे, मतलब, मेजर ली पन भी होता था, और पढ़ाई भी studies भी होती थी, so, मतलब, पस, चो, अन्ड़ understanding, understanding, basic, clear, होता है, so, you can write your own answers, and objectives for practice, practice is must. Okay, so, you, you, you have informed about two subjects, or rest two subjects, and your score? Yeah, in environmental science, I score 98 as well, like, same political science environment, and in English, English is compassed, I score 93 mark. Okay, so, आपका school, जो है, वो कौन सा है, कहां से हो आप? So, I am from Bhopal, so, this is Sunskar Valley School. Okay, so, Sunskar Valley School, और वहां की topper है, ठीक है, उनका नाम है शुरुती, 97.25. Okay, शुरुती, मैं यह पूछना जाता हूँ, कि जैसे, अब आपका Board Examination, है ना, जो आपने बहुत, बार बार मैंने एक चीज आप से जानने की कुछिश करी, कि आपने कुछ ऐसा किया हो अपने Board Examination में, जो बाकी के टॉपर्स नहीं करते हों, और आपका स्कोर इतना जादा इस वज़े से यहां पर आया है, लेकिन बार-बार में एक चीज जो देख पा रहा हूँ, वो देख पा रहा हूँ, कि भईया, आपका Dedication और आपका Hard Work, ठीक है, कई बार क्या होता है, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिनको थोड़ा सा Gift मिला होता है, वो थोड़े बहुत preparation कर कि अपनी बहुत सारी चीज़ों को बहुत अच्छा कर लेते हैं, लेकिन कई सारे student ऐसे होते हैं, जो अपनी किस्मत, अपना result, अपनी मेहनत से लिखते हैं, तो मुझे ऐसा रखता है कि आपके case में, जो आप यहां पर बता रहे हो, उससे मुझे समझ में आ रहा है कि Hard Work, Dedication Reading, Understanding, यह सब चीज़ें जो है, वो Important Role प्ले कर रही है, ठीक है, चुरूती तो, हाँ, मैंने सारे मेजर ली Hard Work की कर रहे हैं, क्योंकि मैं जब भी ऐसे थोड़ा बहुत पढ़ती होंगी, और मैं सोचते हुए कि मेरी किस्मत साथ देदेगी, और मैं अच्छा स्कोर कर लेंग अच्छा स्कोर नहीं था, और फिर उसके बाद दिये दिये रहे हैं, जो टीचर्स है, फेकल्टी हैं, हमने मुझे बहुत सपोर्ट करा, एंडर हाँ, हाँ, मैं पर बोर्डिंग में फैमिली नहीं थी थी, लिक मों डाट पीरिंस नहीं थे हमारे, तो महां के जो वार्डन ह एंडर हाँ, मैं पर बहुत सपोर्ट किया हमारे प्रिंटीपल पंडा संथ, तो सब के सपोर्ट सेंथ, मैं नहीं थे हमारे बहुत सब्सक्राइब करने उनको भी मुझे बहुत जादा उमीद थी, तो इसलिए मैंन, तो यू इंपर्णा सेंद यू स्कोर्ट नाइटीए इ प्रिंटीए आपको यू सेंदेगे आपको क्या इसलिए आपको गिफ्ट तेन आपके खुड़ पर्संटेज के अभी तक तो उच नहीं, पापा तो अभी थर पर भी नहीं आई है वने बढ़ बताया हो साम को हाय के अच्या अथा, और मैं ममा पूच रही थी क्या रही है स में तो आपको इसे चोड़कर आपको इस रास्ते पर जाना है मनलब आईसी बोड में और क्लास 12 बोड में मुझे नहीं लगता कि ऐस सच कोई बहुत सिमिलारिटी है बिल्कुली डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें आपको पढ़नी है अब यहां पर क्या है कि शुर्ती मैं यह जानना चाहता हूं कि आपका जो अपकमिंग स्यूटी इग्जामिनेशन यहां पर आने वाला है स्यूटी इग्जामिनेशन के लिए आपकी क्या अप्रोच अभी तक रही है अब अब तो तो तेंडी बच्च जादा टाइम ही नहीं है तो अब न्सी आइग पूरी एक्जाम लाइन बार लाइन तो मैं गोथ्मी का सकती हूं आइड मच टाइम तो मैं मॉक टेस्ट और फेक्स पर फोकस कर रही हूं अब में जरी पॉलिटिकल साइज में फेक्स पर ही जादा कर रही हूं अब अभी मेरे बहुत फेक्स क्लियर है पॉलिटिकल साइज में अज़ टुपर सफ्यू साथ और जो दूसरे सब्जेक्ट के लिए प्रिपेर कर रहे हूं उसका क्या प्रूच है आपका सोशलोजी मेरे साथ सोशलोजी का आइएज की और आपने माग कर रही है जादा जादा उसमें वह नहीं है तो उसमें जादा कुछ नहीं है थोड़ी सी में में चीज़े जो है आपने माग कर रही है और लेंगविज वगएरा जनरल टेस्ट के लिए मॉक टेस्ट अलब अभी का जो टाइम पिरेट बचा हुआ है और आगे के जो 10 डेस बचे हुए है इसमें आपको बस मॉक टेस्ट लगाना है और जो गलतियां है उन्हें बस रेक्टिफाई करना है ठीक है कोई स्पेशल चीज जो आप मॉक टेस्ट देते टाइम या उसे अनालिसिस करने के दौरान यहां पर रियालाईस करते हो तो कितने मॉक टेस्ट लगाया होंगे तुमने अभी तक अगर दिन फिफ्टी लगा लिए तो दिन में शुबे दुपहर को एक एक टेस्ट भी लगाए तो भी पूरा टाइम जो है वो अगले तो कोई एक स्पेशल अप्रोच टेस्ट को कैसे अटेम्ट करना है उसका अनालिसिस कैसे करना है तो पहले तो देख लो कि कौन से 40 में अव्लाब अब अब शियोर हो और मैं वही करते हूँ जो मुझे अच्छे साथ तो पहले उन्हें करते हूँ उससे एलिमिनेशन से मतलब बहुत हद तक सही हो जाता है में आप सर्थ एलिमिनेशन मेंटड हम यहां पर कर लिए ठीक है अभी मॉक टेस्ट आपने दे दिया मॉक टेस्ट के बाद आपका स्कूर आपके पास पता चल गया है मैं यूट्यूब पर जाके उनकी वीडियो देख लेती हूँ और उसको फिर प्रैक्टिक करती हूँ प्रॉपर क्योंकि सेक्शन वाइस भी टेस्ट दे सकते हूं तो मैं इस लिए उस टॉपिक कर टेस्ट देती हूँ जो टॉपिक के कोश्शन यहां पर गलत हो रहे है उस टॉपिक के टेस्ट आप यहां पर देता हूँ तो अभी क्या मतलब अभी तो ठीक है अभी तो एक्जामेनेशन होने वाला है और उस परिपरेशन चल रही है या नहीं चल रही है यह सब्से इंपॉर्टन सीजिए होता है कि आपने जितने एफिर्ट लगए उसके बाद आपका satisfaction जो है वो ज़रूरी होता है है ना तो अगर satisfaction है आपने बहुत effort लगा है है ना score कैसा भी आए वो नहीं होना जी लेकिन satisfaction बहुत important अच्छा ठीक है शुरुजी मुझे बताओ कि अभी कितना target है कितने score लेकर आना है political science में sociology में, English में तीसरा domain कौन से है तुमारा history history है, sociology है, political science है है ना और एक English है दिल्ली इन्वर्सिटी जाना है yes sir, DU I'm targeting है हिंदू college में हिंदू college, political science में करना है किया तुम्हें कुछ yes sir, BA honours BA honours, political science, Hindu college best है ठीक है, आपके seniors भी बहुत सारे हैं महाँ पर ठीक है, तो जब तुम जाओगे वहाँ पर तो बहुत सारे seniors, मेरे पुराने students भी तुम्हें वहाँ पर मिलेंगे political science में ही, ठीक है तो अभी ये चार subject है है ना, इन चार subject में कितना-कितना score करने का target है target तो full का रखा है, like 200 plus like 200 रखा है और 190 plus तो करना ही है मतलब तो हिंदू college की cut-off भी बहुत हाई होती है ठीक है तो इसलिए अभी तो main focus है कि target full है अब जितना आजा है ठीक है, अभी question paper दूँ मैं तुम्हें CUT examination का ये लो CUT examination का paper political science का कितने number आएंगे I can suppose 180, 190 तो I can now 180, 190 और अगर सब कुछ ठीक बैठा तो 200 भी हो जाएंगे ठीक है अचा, अब मुझे ये जानना है शृदी, what is your ultimate goal? ठीक है, अभी BA honors करने के लिए Hindu college में चले गए Hindu college में तीन साल, चार साल में तुम्हारा सब कुछ complete हो गया है ना, लेकिन उसके बाद क्यादर में सार, कॉलेज के साथ साथ मैंने डेसाद किया है कि मैं UPSC के coaching करूंगी like three years after I will try to clear it in first attempt like UPSC अभी कॉलेज़ from this year I will start preparing for it and college के side by side ठीक है, मतलब I am talking to UPSC material है कि sir Hindu college से करके I will start preparing for civil services and my ultimate goal is to clear it in my first attempt yes sir कितना बड़ा एम ही है एम बहुत बड़ा है dream है sir, childhood dream childhood dream है तुमारा, ठीक है तो मुझे ऐसा लगता है कि जब तुमने childhood dream को लेकर यहां पर आगे बढ़ रहे है तो definitely तुम यहां पर अचीव करोगी शूती है ना और जैसे तुमने class 12th board examination में खुद को proud feel कराया है अपने parents को अपने साथ वाले मुझे proud feel करवाया है ऐसी तुम definitely अपना civil services examination qualify करके मतलब पूरे देश को है ना you are from Bhopal तो Bhopal को भी proud feel करवाऊगी खीक है तो शुरती my best wishes are always with you है ना और मेरा जो भी है ना guidance है वो भी हमेशा तुमारे साथ है at every stage of life not just for class 12th and CVT examination है you can contact me anytime and I will definitely help you तो शुरती हमेशा की तरह मेरे एक interview में खास बात होती मैं ना कुछ rapid fire questions यहां पर पूछता हूँ ठीक है तो वो rapid fire questions दो तीन questions होंगे मैं चाहता हूँ कि तुम उन्हे answer करो ठीक है other than India कौन से country है जो तुम्हें यहां पर visit करना चाहती हो only one country Paris मलब कि तुम Paris जाना चाहती हो है ना so why I want to visit that country and like Paris tower भी है तो I just like it okay second question is who is your role model role model so my father why he is also a government servant so I always wanted to become like him only from my childhood I have seen him like in that dress police so I always thought that I have to wear service so my childhood was clear okay so your father is IPS not IPS he is an inspector town inspector town inspector okay got it now third is you like Bollywood movies more or Hollywood movies Bollywood Bollywood movies why not Hollywood I have seen many candidates nowadays that they like more Hollywood and South movies more than Bollywood I also like it but Bollywood Bollywood Indian and Bollywood actress I like them okay got it and one last question one last question from my side out of 800 what do you think in your CVT examination you are going to score out of 800 rough idea 720 plus so 750 plus 750 plus you are going to score okay so what do you think 750 is 750 score is enough to get in Hindu college not enough sir but I can score more but I will prepare I will do hard work and like in last okay after 10 days okay suppose this question I am asking just one day before your CVT examination is it 18th May I am asking this examination that I am asking you okay so you tell me that 18th May if I am asking this question then how will your score that will remain 80 sir I hope so 790 790 okay fair enough okay so Shruti this is all from my side you have very good You are you are ier years you can okay and agree just this है कि कैसे तुमने चीजों को इंप्रूफ करी है और आप यह मान लीजे कि आपका जो यह रिजल्ट है यह आपके डेडिकेशन हाड़ वर्क का जो है वो रिजल्ट है जो मैं भी इंज्वाई कर रहा हूं आप भी इंज्वाई कर रहे हो और हमारे वीवर्स ने भी 27% है ना और हुप सारी पार्टी इंज्वाई करना आउटिंग करना बस दस दिन आपको कंट्रोल करना है दस दिन के बाद मैं चाहूंगा कि मैं तुम्हारा अगें एक इंटर्व्यू लू है ना आफ्टर योर्स यूटी इग्जामिनेशन रिजल्ट है ना कि देट यह स् आज का हमारा इंटर्व्यू मुझे लगता है कि शूर्टी की जर्णी ने आपको इंस्पायर किया होगा है ना आपको अपने सीउटी इग्जामिनेशन के लिए और वो सारे सुडेंट्स जो अपकमिंग एर्स में अपने बोर्ड इग्जामिनेशन देने वाले उनको भी एक inspiration मिली होगी अगर आपके मन में कोई भी question है जो आप पूछना चाते हैं तो आप comment section में question अपना पूर सकते हैं और हमारे channel को जरूर subscribe करें क्योंकि इस तरीके के जो interview videos होते हैं toppers के वो आपको frequently यहां पर मिलते रहते हैं तो guys मिलते हैं next session में तब तक keep smiling and keep preparing लगे रो exam clear कर thank you so much jayhin